मंजिल मिले की परिंद्य को यकीनन ये उसके फैले पर बोलते हैं अक्सर खामोस रहते हैं वो लोग जमाने में जिनके हुनर बोलते हैं स्वागत करता हूँ आपका अपने यूटूब चेनल I love students सुमित कुमार अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेजी और साथ में दबाईए बेल आइकन आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वादा हूं इंडियन एर फोर्स इंडियन एर फोर्स क्या है? इसमें जॉब कैसे मिलती है? इसमें इसमें आपको सब्सक्राइब नहीं होता है अपने साहस और सौर के दंपर भारती तरंगा को हमेशा लहराती है ऐसे में भारती सेना के साहस भरे कारणा में देखर यूब यह जोज जगाती है कहीं ना कहीं यहीं इंडियन एर में भरती होना चाहता है सबसे पहले हम जान लेते हैं कि ईंडियन यरफोर्स में जोईन होने के लिए दो प्रकार यानि एंडियन एरफोर्स एक वाई ग्रुप संट होता एक होता एक सब्सक्राइद के वाई गरुप से उसके बाद अप्लाई करते समय यह 17 से 21 वर्स के बीच होनी चाहिए यह वीड के बाद करते हैं तुब इंडिय इंडियुने इंड्यान ये वडूप में क्या होता है संब्से पुरूरी नहीं है कि आपके पास इंटर में मतलब मैथ थी या नहीं फिजिक्स थी या नहीं यहां पर इंग्लिस माने रखता है सब्जेक्ट इंडियन एर फोर्स के गुरूप एक्स में जॉइन होने के लिए मिनिमम पचास परसेंट यानि आपके जो नंबर हो पचास परसेंट होने चाहिए टोटल और किसी भी सब्जेक्ट से पास होना अनिवार है बाई गुरूप के लिए आपकी जो एज सत्रा से 21 वर्स के बीच होनी चाहिए और यहां पर मैं आप आपके पचास परसेंट से अधिक नंबर होंगे तब यह आप इसमें फारम डाल सकते हो ठीक है पचास परसेंट से इंग्लिस में नंबर आपके कम नहीं होने चाहिए और टोटल भी आपके पचास परसेंट से ज्यादा होना चाहिए उसके बाद इंडियन एर फोर्स में ज प्रिजिक्स केमिस्ट्री और मैध का होना अनिवार रहे है ठीके बार्मी में कम से कम 50% भी होना अनवार है जो भी इंडियन एरफ़ोर्स के लिए अपलाई करते हैं उन्हें सारे रुप से फिट होना चाहिए ठीके कोई भी सारीरी रूप से कोई भी मतलब रोग नहीं होना चाहिए सारीरी रूप से एकदम फिट होना चाहिए ठीक है इंडियन एर फोर्स जोईन करने के लिए आपकी जो आई है आई साइट बीक मतलब नहीं होनी चाहिए आपके आँखों में चस्मा ना लगा होना चाहिए ठीक है एकदम स्वस्थ होनी चाहिए आखे जिससे की आप आसानी से देख सकें आपके आँखों में चस्मा कोई चस्मा ना लगा हो ठीक है कोई भी लेंस ना लगा हो उसके बाद चूंकि पालेट बनकर जहार उड़ाना ब लिए आप तभी एर्फोर्स हैं कर पाते हैं जब आपके अंदर इंडियन एर्फोर्स के परित एक जुनून दिखाई देता है में इंडियन एरफोर्स का पेलोट बनने के लिए किसी फ्लैटिंग क्लब से कोउरस पूरा करना अनिवार होता है इंडियन imports आफ q uhhgiving जो NDA National Defense Academy यह भी 12 के बाद ही होता है ठीक है 12 के बाद आप सीधे फॉर्म डाल सकते और परच्छा दे सकते हो इसमें दो प्रकार का पेपर होता एक होता है मैथ का उनली मैथ का उसमें अगर आप मैथ में पास होगे तब ही आपको दूसरा पेपर मतलब कॉपी चेक कर जाती है ना अन्यता आपकी दूसरी कॉपी नहीं चेक की आती है उसे बोलता है जनरल अवेरेनेस ठीक है दो पेपर होते हैं एक ही जन्वाद सेकेंड मीटिंग मे के लिए हमें विविन चरणों से होकर उलना पड़ता है जो इस प्रकार है तो इल्ट पास करें इंडियन एलफोर्स में भरती होने के लिए सबसे पहले आपको बार्मी पास होना जुरूरी है सो जब नो क्लास में जाते हैं तभी आपको साइंस के सब्जेक्ट चुनने इंडियन एलफोर्स में छोन होने के लिए एंडियं का फॉर्म वर्ना आवस्यक होता है जोकी बार्मी के बाद ही इसके लिए applied कर सकते हैं एंडिके पर साल में दो बार रायो जीत होती है और एलफोर्स की भी दो बार करा जाती है एंडिया कि छूक्रेट निक आपको आगे सकति के लिए एसस्व को पास करना अनिवार है तो फ्रेंट्स आइए अब देखते हैं क्या या निचे के पढ़ना पड़ता है अगर आप डालते हैं एक जुरुप के लिए तो आपको अंग्रेजी बहुतिकी और गड़ित विस्व पर ज़्यादा ध्यान देना है ठीक है यह आपके बोड़े मतलब जो आप उसमें टिक मार का जो आप सनाते हैं उसी में आपको पूछा जाएगा अंग्रेजी बहुतिक और गड़ित आपके पेपर में और उसमें 8 मिनट में आपको सभी परसंद करने हैं अंग्रेजी बहुतिकी और गड़ित अगर आप केवल एक्स गृुप के लिए डालते हैं अगर आप यृप ने जाग रुखता तो आपको टाइम दिया जाएगा 45 मिनट अगर आप बोट मतलब दोनों के लिए डालते हैं एक्स और आपको टाइम अगर आएक्स के डालती हैं तो साट्व मिनट वाई गुरुप के लिए डालते हैं तो 45 एक्स वाई दोनों के लिए तो आपको मिलते हैं 2020 तक पड़े थे ठीक है यह डेट निकल गई है फॉर्म पड़ चुके हैं पेपर की अभी डेट नहीं आई है अब जो पेपर होगा वो 19 और 23 मार्च के बीच में होगा यह एक्स वाई गुरुप का पेपर ठीक है अब अगली वार जो फॉर्म आएंगे वो मई या जून में 250 और सेस्टी के लिए भी 250 रुपए फीस होती है इंडियन एरफोर्स के लिए यहां पर देखिए फिजिकल एलेजिबेल्टी हाइट है मतलब आपकी जो लंबाई होनी चाहिए बहुनी चाहिए एक सो वावन पॉइंट पांच सेंटी मीटर उसके बाद जो मिनिमम एक्स ज जही है मतलब जब जबाद जितना भी आपका सीना उसमें पांस एंद्र मुंटर अफ ला सकते हो इसके बाद जो आपका बजन है वह मिनिमम होना चाहिए 55 kg उसके बाद जो एक्स गुरूप बाई गुरूप बोथ एकजाम कंडिडेट एज है वो शक्तिरह एक 2000 से लेकर 30 12 2003 तक के बीच में जब अगली बार आएगा फॉर्म तो वो ये वाली डेट थोड़ी ऊपर के ओर बढ़ जाएगी ठीक है सन 2000 रही रहेगी ये वाली बढ़ती रहती है धीर धीर ठीक है तो आप अगर 30 12 2003 के बीच में आते हैं तो आप डाल सकते हैं ठीक है 1712000 के ऊपर ठीक है इ यहाँ पर और पाश्ट थ्रियर पॉलिटेक्निक अगर आपके पास पॉलिटेक्निक डिप्लोमा है अथवा में वह भी आप लगा सकते हैं 50% नमबर के साथ उसके बाद यहाँ पर वाई गुरूप में देखिए 10 प्लस टू इंट्रमिलिट एक्जाम फासट विद पचास परसेंट मार्क्स इंग्लिस पचास परसेंट जैसे कि मैंने आपको बताया था इंग्लिस में 50% होना चाहिए तीक है अगर एक भी नंबर कम है तो आप फॉर्म नहीं डाल सकते हैं अभी तो फॉर्म नहीं निकले हैं अब निकलेंगे पेपर हो जाने के बाद जिन लोगों ने डाल दिया बोवच्चे कमेंट बॉक्स में बताएं कि मैंने फॉर्म तो जिन लोगों ने फॉर्म डाल दिया और तयारी कर रहे हैं इस बार अभी 2020 मार्च में होने वाला पेपर तो कमेंट बॉक्स में बताएं कि हमने सर्फ फॉर्म डाल दिया है तो फ्रेंट्स यह ब बीडियो में मिलते हैं नेक्स बीडियो में थैंक्स फॉर वाचिंग